एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के Current Affairs Analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains and interview को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC, State PCS and other exams के लिए Important साबित होगा। स्पेसिफिकली यहाँ पे आपके State PCS पे एंड UPSC पे ध्यान दिया जाएगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आपको जाना है, ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी जाएगी, ठीक है। आपको ज्वाइन करना है चैनल डेली Current Affairs की पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। Optimism is the faith that leads to achievement, nothing can be done without hope and confidence. यानी कि अगर आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, अगर आपके पास उम्मीद नहीं है तो अचीवमेंट पॉसिबल नहीं होगी, ठीक है। खुद पे कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है, वो एक ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड होना ज़रूरी है कि चलो कोई नहीं, डिफ़िकल्टीज आई हैं बट हम आगे बढ़ेंगे, राइट। ये चीज़ होनी ज़रूरी है। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। Micro plastic क्लाउड में, रेन में, अब ये वेदर को इफेक्ट कर रहे हैं, रिसेंटली साइंटिस्ट ने बोला है, ये पढ़ेंगे। ये आपके मेंस और मेंस के लिए Important हो सकते हैं, इंटरव्यू के लिए Important हो सकते हैं, ठीक है। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन अभी रिसेंटली हेल्ड हुई है। यूएस के प्रेसिडेंट और चाइना के प्रेसिडेंट ने आपस में मीटिंग करी है, ये भी पढ़ेंगे। अल्कोहल कंजम्पशन, ये सेलिब्रेशन है या कंसर्न है, इससे रिलेटेड एक एडिटोरियल आया है, ये पढ़ेंगे। ये स्पेसिफिकली आपके इंटरव्यू के लिए Important होगा। Schemes for particularly vulnerable tribal group, ये मैं आपको थ्री फोर डेज से कवर करवाती ही आ रही हूँ, इसमें थोड़ा सा पढ़ेंगे। यहाँ पे थोड़े बहुत essay के लिए कीवर्ड्स आपको मिलेंगे, ठीक है, वो नोट करना है आपको। स्टार्ट करते हैं पहले न्यूज़ से। A not so long, a not so silver lining, microplastic found in cloud could affect the weather. यानी कि बादल में जो Micro plastic मिल रहे हैं वो एक तो हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लाई की तरह काम कर रहे हैं, जिसे वो वाटर वेपर को और स्मॉग वगैरह को क्या अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब ये हार्मफुल है पूरी पृथ्वी के लिए, राइट, जैसे कि ह्यूमन के लिए, मरीन एनिमल्स, पेड़ पौधों के लिए हार्मफुल है। From the depth of the seas to to snow on mountains, हर जगह यहाँ पे Micro plastic अब मिला है। इवन अबव द एयर, यानी कि सिटीज़ के ऊपर जो अबव एयर रहती है उसको, उसमें भी Micro plastic मिला है। Microplastic are turning up increasingly often.
Environmental science and technology letters एक रिसर्चर्स ने क्या किया है, एनालाइज किया है Micro plastic को, जो माउंटेन के ऊपर क्लाउड्स होते हैं उसे एनालाइज करके ये बताया है कि माउंटेन के, अ, ऊपर वाले क्लाउड्स में जो प्लास्टिक पाया गया है वो कैसे वेदर को इफ़ेक्ट करता है। Micro plastics क्या होते हैं? Plastics fragments smaller than 5 millimetres originate from myriad of daily used items, जैसे कि सिंथेटिक टेक्सटाइल हो गए, क्लोथिंग, माइक्रोफाइबर्स होते हैं ना, वो छोटे-छोटे फाइबर्स चले जाते हैं ऊपर क्लाउड्स में, पैकेजिंग, कार टायर्स, ये जो डेली यूज़ की चीज़ें हैं ना, यही Micro plastic में कन्वर्ट हो जा रही है। Scientists are not only detecting microplastic in atmosphere but also investing how they may, यानी कि क्लाउड के फॉर्मेशन में कैसे रोल प्ले कर सकते हैं। मैंने भी वही बताया आपको, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लाई बन के, ठीक है। वाटर अट्रैक्टिंग सरफेस रहता है उनका। ये जापानीज़ के माउंटेन क्लाउड्स, वहाँ पे तो, अ, बारिश होती है, Micro plastics की बारिश, अ, देखी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला फिनोमेना ना पटना में भी हुआ है। जुलाई 2023 में न्यूज़ में था कि scientist have detected airborne microplastic in rain water in the city of Patna, eastern India. यानी कि Micro plastic कितना हार्मफुल ये होता जा रहा है, ये अब स्थिति गंभीर हो रही है, राइट। यहाँ पे वांग एंड, uh, टीम फर्स्ट ने कलेक्ट किए हैं 28 samples of liquid from cloud, यानी कि माउंट ताई है जो ईस्टर्न चाइना में, वहाँ से लिक्विड सैंपल, क्लाउड में से लिक्विड सैंपल कलेक्ट किया है और उन्होंने क्या पता लगाया है, लो एल्टीट्यूड और डेंसर क्लाउड्स में ज़्यादा Micro plastic मिलेगा। <clears throat> प्लास्टिक कुछ कॉमन पॉलीमर्स होते हैं, polythene terephthalate, polypropylene, polyethylene, polystyrene and polyamide, ठीक है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे पाई गई हैं। Microplastic tended to be smaller than 100 micrometers in length और कभी-कभी ये 1500 माइक्रोमीटर्स भी हो रहे हैं। अब एमर्जिंग एविडेंसेस से ये पता चलता है कि जो Micro plastic है वो हार्ट में, लंग में, लंग्स की हेल्थ में को हार्म पहुंचाता है एंड कैंसर भी करता है, कार्सिनोजेनिक भी है। प्लास्टिक वैसे भी टॉक्सिक होता है तो ये कैंसर भी, अ, फैलाता है, कॉज करता है, ओके। अब ये वाला, अ, Important है आपके इंटरव्यू के लिए, राइट कि रिसेंटली आपने सुना होगा कि बादलों में Micro plastic अब वो पाया जा रहा है, इससे कैसे छुटकारा मिले या इससे, इस सॉल्यूशन को हम कैसे, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये पूछा जा सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं वैल्यू एडिशन जो आपके मेंस के लिए Important होगा, mains GS paper 3, okay, Environment में क्लासिफिकेशन देखेंगे। एक तो पहला यानी कि प्राइमरी Micro plastic होता है जो कमर्शियल यूज़ में माइक्रोफाइबर्स वगैरह में पाया जाता है। ठीक है, ये पहले से ही टाइनी पार्टिकल्स होते हैं, बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स। जैसे कि माइक्रोबेड्स होता है, ये पर्सनल केयर यानी कि कॉस्मेटिक्स में पाया जाता है microbeads, and plastic pellets, plastic fibres, synthetic fibres, right. ये सब यूज़ जो हम कर रहे हैं ये Micro plastic है। सेकेंडरी Micro plastic क्या होता है, जो ब्रेक डाउन होता है लार्जर प्लास्टिक से। जैसे कि कोई बड़ी प्लास्टिक की चीज़ है, ये इतनी टूट गई है, ये माइक्रो प्लास्टिक्स में कन्वर्ट हो गई है ऐसे, जैसे कि वाटर बॉटल से माइक्रो प्लास्टिक्स में कन्वर्ट हो गई। Micro प्लास्टिक्स कुछ ऐसा दिखता है। ठीक है, ये रेन से आई हुई Micro plastic है। ठीक है, इसके इतने छोटे-छोटे साइज़ जो Environment में जल्दी डिग्रेड नहीं होते बट ब्रेक डाउन होते हैं। Okay, menace of microplastic marine debris में, यानी कि ओशन में हम कितना सारा प्लास्टिक, अ, जनरेट करते हैं, राइट, थ्रो करते हैं। आईयूसीएन ने कहा है 8 मिलियन टन्स ऑफ प्लास्टिक ये ओशंस में जाता है एवरी ईयर, जो 80% है of all marine debris from surface water to deep sea sediment. कितना Important डाटा है आपके एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, यानी कि 80% जो मरीन डेब्रिस है, जो मलबा है समुद्र का, वो Micro plastic है। अब वहाँ की मरीन लाइफ पे बहुत इसका इम्पैक्ट होता है। सफोकेशन, उन्हें घुटन होती है। Entanglement of hundreds of marine species, कुछ कुछ उसे खा लेते हैं फूड समझकर, यानी कि प्लास्टिक को खा लेते हैं खाना समझकर, और वो उन एनिमल्स को या फिश को हम खाते हैं सी फूड की तरह, तो इम्पैक्ट तो इसका ह्यूमन पे भी हो रहा है। World wide fund for nature ने रिवील किया है कि average person 5 grams of plastic को कंज्यूम करता है।
Micro plastic जो लार्जर होता है 150 माइक्रोमीटर से, वो ह्यूमन एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, ठीक है। बट जो छोटे-छोटे माइक्रो प्लास्टिक्स होते हैं ना नैनो साइज़ के, वो एब्जॉर्ब कर सकती है ह्यूमन बॉडी। इसीलिए world wide fund for nature ने बोला है कि 5 ग्राम्स ऑफ प्लास्टिक्स हम कंज्यूम कर रहे हैं एवरेज पर्सन। ग्लोबल इनिशिएटिव्स, अब जब आप आंसर लिखेंगे GS paper 3 में तो ये Important हो जाएगा कि वर्ल्ड में लिए गए कौन से इनिशिएटिव्स हैं प्लास्टिक को एलिमिनेट करने के लिए और इंडिया में कौन-कौन से इनिशिएटिव्स हैं, उसके बाद आप बताएंगे वे फॉरवर्ड। ऐसे लिखते हैं आंसर। ग्लोबल इनिशिएटिव्स में देखेंगे ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन मरीन लिटर, ये मनीला डिक्लेरेशन 2012 में हुआ था, अर्थ समिट, उसमें ये लाया गया। इसके तहत क्या है, commitment to develop policies to reduce and control waste water pollution from fertilizers, इन सबको कंट्रोल करना है, एलिमिनेट करना है। जी सेवन के समिट में बवारिया जर्मनी में हुआ था। The risk of microplastic were acknowledged in the leaders declaration. ठीक है, यानी कि जो माइक्रोप्लास्टिक से उभरता हुआ जो रिस्क है उस पर ध्यान दिया गया। ग्लो लीटर पार्टनरशिप ये लॉन्च किया गया है, ये Important हो जाता है आपके वन लाइनर Current Affairs के लिए। लॉन्च किया गया है Indian, uh, International Meteorological Organization and F A O. Prevent reduce marine plastic, uh, from shipping and fisheries. ठीक है, फिशिंग से और जो, uh, शिपिंग वगैरह होती है उससे जो मरीन, uh, जो प्लास्टिक, Micro plastic जो लिटर हो रहा है उसे कम करना है, एलिमिनेट करना है। इसमें 30 कंट्रीज़ इस ने, अ, इस इनिशिएटिव को ज्वाइन किया है, इंडिया को इंक्लूड करके। 1996 प्रोटोकॉल है लंदन कन्वेंशन, आप इसमें से 2-4 भी याद रखेंगे तो सही होगा। ठीक है, international convention for prevention of pollution from ships important है। ठीक है, वर्ल्ड Environment डे 2018 को जब मनाया गया था तो उसका थीम क्या था? Beat plastic pollution, eliminate its use completely. Plastic pact हुए हैं कुछ कुछ, ये वन लाइनर Current Affairs के लिए Important है कि पहला प्लास्टिक पैक्ट कहाँ हुआ है? यूके, यूनाइटेड किंगडम 2018। ये बिजनेस लेड इनिशिएटिव है to transform the plastic packaging value chain for all formats and product. यानी कि जो प्लास्टिक्स यूज़ होते हैं पैकेजिंग के लिए उसका एलिमिनेशन इसमें कहा गया।
इंडिया स्पेसिफिक इनिशिएटिव्स कौन कौन से हैं? Elimination of single use plastic, इस वाले इनिशिएटिव से आप सब वाकिफ़ होंगे। 2019 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बोला कि क्या करेंगे, हम एलिमिनेट करेंगे single use plastic by 2022। Immediate ban किया गया था उस समय दिल्ली में। Important rules, waste plastic waste management 2016, ये क्या कहता है कि segregation, collection, processing and disposal के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करने की बात की गई। ठीक है, जो वेस्ट मैनेजमेंट होता है ना, उसे सबसे पहले सेग्रीगेट करना है, कलेक्ट करना है, प्लास्टिक को अलग निकालना है और प्लास्टिक को डिस्पोज करना है, इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। ठीक है, इस रूल में ये लाया गया। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट यानी कि 2018 का जो रूल्स है उसने एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी करी कि प्लास्टिक को एलिमिनेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोड्यूसर की भी है, जो प्रोड्यूस कर रहा है, जो पैकेजिंग के लिए वो प्लास्टिक यूज़ कर रहा है, राइट, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कैसे एक सर्कुलर इकोनॉमी को बढ़ावा दे और प्लास्टिक को रिसाइकिल करे या मैनेज करे। अनप्लास्टिक कलेक्टिव एक वॉलेंटरी इनिशिएटिव है, लॉन्च किया गया था यूएनईपी इंडिया के द्वारा और Confederation of Indian Industry, World Wide Fund India के द्वारा। ये बहुत Important इनिशिएटिव्स हैं जो आपको लिखने हैं अपने gs paper 3 में Environment सेक्शन के लिए, क्योंकि Micro plastic एक उभरती हुई प्रॉब्लम है, पूछा जा पूछा जा सकता है इससे क्वेश्चन। ये मैंने आपको लास्ट मंथ में करवाया था, ठीक है, उस टाइम भी न्यूज़ में था, इस टाइम भी न्यूज़ में है, पूछा जाएगा। Okay, way forward, understanding actual meaning of Swachh Bharat, यानी कि सबसे जो एक्चुअल मीनिंग है स्वच्छ भारत की वो क्या है कि हम प्लास्टिक वेस्ट को पूरी तरह से एलिमिनेट करें। ऐसा नहीं है कि अपना घर साफ़ कर दिया, अपनी गली साफ़ कर दी तो बस साफ़ हो गया, नो, आप वो कूड़ा कहीं पे तो डंप कर रहे हैं ना, कहीं पे तो डाल रहे हैं। बट स्वच्छ भारत का एक्चुअल मीनिंग क्या है कि हम प्लास्टिक को यूज़ ही ना करें। अवेयरनेस होनी चाहिए लोगों में कि क्या Micro plastic के क्या इम्पैक्ट है। Combination of degradation mechanism, photo and biological degradation. Photo मतलब ये जो सन की रेस से ना यहाँ पे कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं, राइट, बायोलॉजिकल डिग्रेडेशन सिस्टम लेके आना चाहिए, ठीक है, ताकि कंप्लीट डिकम्पोजिशन हो सके Micro plastic का।
इंटरनेशनल कोलैबोरेशन, यहाँ पे इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है मॉन्ट्रियल एंड पेरिस एग्रीमेंट में। इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए, स्टेप्स लेने चाहिए जिसमें Micro plastic का एलिमिनेशन भी एक पार्ट है। एक इंटरनेशनल कोलैबोरेशन होनी चाहिए, डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, जो लीडर्स हैं वो आए, अ, साथ में Micro plastic पे, अ, एक एग्रीमेंट करें, रेटिफाई करें उसे अपनी कंट्रीज़ में कि Micro plastic का यूज़ हम एलिमिनेट करेंगे। अ, इंडस्ट्रीज़ को बोलें कि आप जो ये प्रोडक्ट बना रहे हैं इसमें इन इन प्लास्टिक्स का यूज़ नहीं होना चाहिए या बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक्स का यूज़ होना चाहिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, अ, में, अ, इसका योगदान हो सकता है। इसीलिए हमें सारे स्टेक होल्डर्स को मिला के एक एग्रीमेंट, एक कन्वेंशन लेके आना है। Role of government, plastic consumption can be reduced to ensure the reduction in level of microplastic pollution. Use of single plastic regulate भी कर सकते हैं। प्रॉपर वेस्ट मैनेजमेंट होना चाहिए। गवर्नमेंट, इंडस्ट्री और कम्युनिटी सिटीजन्स का भी ये, अ, योगदान इसमें होना चाहिए कि वो कैसे अपनी डेली आइटम्स यूज़ कर रहे हैं। मास कंजम्पशन जो अब हो रहा है ना, कॉपियस कंजम्पशन की, अ, देखा देखी लोग मास कंजम्पशन की तरफ जा रहे हैं, कंज्यूमरिज्म की तरफ जा रहे हैं, ये प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, इससे Environment को प्रॉब्लम हो रहा है। इनिशिएटिव्स एट इंडिविजुअल लेवल, यानी कि ज़ीरो वेस्ट ट्रिप होंगी। <clears throat> ज़ीरो वेस्ट यानी कि हम कोई वेस्ट प्रोड्यूस नहीं करेंगे अगर किसी ट्रिप में जाते हैं। शनिंग डिस्पोजेबल, अपने खुद के यूटेंसिल्स होंगे। क्विटिंग द बॉटल्ड, जो बॉटल, अ, वाटर होता है उसे क्विट करेंगे। प्लास्टिक पैकेजिंग नहीं लेंगे, राइट। और सबसे, अ, जो पॉलीथीन होती है वो उसका हम यूज़ नहीं करेंगे, राइट। और जो बिस्किट्स एंड, अ, नमकीन वगैरह के जो प-, जो पैकेट होते हैं उसमें भी प्लास्टिक की पैकेजिंग होती है, उसे भी एलिमिनेट करने की कोशिश करनी चाहिए प्रोड्यूसर की तरफ से, राइट। आप ये चीज़ आप जब इंटरव्यू में बोलेंगे ना तो आप होलिस्टिक एक आंसर देंगे कि कैसे सिटीज़न, गवर्नमेंट एंड एक इंटरनेशनल लेवल के एफर्ट से Micro plastic को पूर्ण रूप से एलिमिनेट किया जा सकता है, ठीक है। इकोनॉमिक सपोर्ट एंड रिसाइकलिंग, यहाँ पे टैक्स रिबेट देनी चाहिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट फंड, यानी कि जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ होती है ना उसका बढ़ावा देना चाहिए, जो वो बना रही हैं पेपर बैग, जूट बैग जो बना रही है ना उसके लिए टैक्स रिबेट देना है या उनका एनकरेजमेंट होना चाहिए। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप चाहिए।
ठीक है, तो ऐसे करते हैं Newspaper का analysis कि आपने एक न्यूज़ देखी, आप उसके पीछे पड़ गए अच्छे से, ठीक है, कि आप उसे अपने prelims के लिए, mains के लिए और interview के लिए क्या Important चीज़ें आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। APEC देखेंगे, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन, ये सैन, सैन फ्रांसिस्को में हुई थी, नवंबर 11 को स्टार्ट हुई है, ठीक है, और ख़त्म हो जाएगी कल। ये ध्यान देना है इस बार कहाँ हो रही है, सैन फ्रांसिस्को में। ये वन लाइनर current affair के लिए Important है, अभी आ रहा है UPPSC RO ARO, ठीक है, ध्यान देना उसके लिए पूछा जा सकता है। APEC क्या है, ये एक इकोनॉमिक फोरम है, 1989 में बनी थी। इसका एम क्या था, leverage the growing interdependence of Asia Pacific and create greater prosperity for the people of the region. यहाँ पे इंडिया मेंबर नहीं है, इंडिया इकोनॉमी में यहाँ पे, अ, नहीं इंक्लूड किया गया है, ये चीज़ ध्यान देनी है, ठीक है। कब बनाया गया था, 1989 में। ये एक इकोनॉमिक फोरम है, यहाँ के मेंबर्स को कंट्रीज़ या फिर मेंबर कंट्री नहीं बोला जाता, मेंबर स्टेट्स नहीं बोला जाता, यहाँ पे इकोनॉमीज़ बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पे ताइवान एंड हांगकांग ने एक डिस्टिंक्ट एंटिटी की तरह पार्टिसिपेट किया, और जबकि, अ, रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि वो चाइना के अंडर ही वो थे। चाइना मानता है ना कि ताइवान और हांगकांग उन्हीं का है, बट यहाँ पे एक डिस्टिंक्ट एंटिटी की तरह काम इन्होंने पार्टिसिपेट किया। कौन-कौन सी इकोनॉमीज़ हैं इसमें? Australia, Brunei, New Zealand, Papua New Guinea, Hong Kong, part of China की तरह, Philippines, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Singapore, Thailand, Chinese Taipei जिसे ताइवान कहते हैं China, Japan, South Korea, Russia, Canada and US, Mexico, Peru and Chile. ये सारे जोग्राफिकली हैं किसके, पैसिफिक ओशन के। The grouping champions free trade, lowering of trade tariff, यानी कि जो इकोनॉमिक, uh, जो इकोनॉमिक रिलेटेड हाँ चीज़ें हैं ना, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो गया, ट्रेड हो गया, ग्लोबलाइजेशन, यहाँ पे ध्यान दिया गया है, ठीक है। ट्रेड टैरिफ देंगे, एक दूसरे की कंट्री के गुड्स को बढ़ावा देंगे, ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में। इन 1991 ये सेओल डिक्लेरेशन के द्वारा लाया गया, जिसके तहत मेंबर्स इकोनॉमीज जो है उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रोक्लेम किया the creation of liberalised free trade. Liberalised free trade मतलब डंपिंग नहीं होगी, ठीक है, ज़्यादा टैक्सेस नहीं बढ़ाए जाएंगे, ज़्यादा इम्पोर्ट, अ, सेस या फिर इम्पोर्ट टैक्स नहीं बढ़ाया जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे इन्होंने ये डिक्लेरेशन के तहत माना। इंडिया ने एक फॉर्मल रिक्वेस्ट टू थाउ-, नाइनटीन नाइन्टी वन में की है ये इकोनॉमी ज्वाइन करने के लिए, ये, अ, जो इकोनॉमी इसका ग्रुप है ये ज्वाइन करने के लिए, बट अभी तक वो रिक्वेस्ट पूरी नहीं हुई है। ये बात याद रखनी है कि एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन नहीं है पार्ट इंडिया इसका, ठीक है, ध्यान देना है ये। कॉस्ट ऑफ एम्बिवेलेंस, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ऑथर कह रहे हैं कि जो, अ, स-, बहुत ज़्यादातर न्यूज़पेपर्स ने ये रिपोर्ट किया है कि बहुत सारी सेल हुई है, अ, दिवा-, अ, दिवाली के आसपास, ठीक है, अल्कोहल कंजम्पशन की, ठीक है, लिक्विड की सेल हुई है। अब ये कह रहे हैं कि क्या ये सेलिब्रेशन का मामला है या एक कंसर्न है कि किसी किसी रिलीजन में अल्कोहल कंजम्पशन प्रोहिबिटेड है या बैन है, मॉरली हम उसे बुरा देखते हैं, बट हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम नहीं देख रहे हैं। रेवेन्यू जनरेट करने के चक्कर में हम हेल्थ को ख़राब कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ द इंडियन ये वाला इंटरव्यू के लिए Important होगा, ठीक है। इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि दिल्ली में देखा गया है कि बहुत सारी, अ, सेल हुई है लिक्वर की, अल्कोहल की, तो आप इस बारे में क्या समझते हैं कि क्या ये वाकई में सही है, ठीक है, कि ये पब्लिक हेल्थ के हिसाब से कैसा है, ये सही है कि गलत है, ठीक है, वो चीज़ आप बोलेंगे, आप ये प्रेजेंट करेंगे फिर डेटा के साथ, ठीक है। को, कोई भी आ, आ, जो आर्ग्यूमेंट होती है वो बिना डेटा के नहीं देनी। National surveys in the last 5 years show that around 20 to 25% of men, 1 to 2% of women consume alcohol and 1 in 5 of them are dependent or indulge in harmful use, और जिसे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। समझ आया? इसका मतलब ये है कि अराउंड 20 टू 25% ऑफ मेन और 1-2% वुमेन भी इसमें शामिल हैं, क्या अल्कोहल कंजम्पशन में, जो हार्मफुल उसका यूज़ कर रहे हैं। Women have generally been at the receiving end use alcohol use by men. जैसे कि अल्कोहल कंजम्पशन जब होता है तो डोमेस्टिक वायलेंस वगैरह के भी आपने केसेस सुने होंगे, राइट। अब ये क्या है, एक रिसीविंग एंड है, यानी कि अल्कोहल वो लोग कंज्यूम कर रहे हैं और वुमेन को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। इसीलिए ज़्यादातर जो प्रोटेस्ट थे, जो सोशल प्रोटेस्ट थे अगेंस्ट अल्कोहल, वो वुमेन लेड थे।
ठीक है, और ये एक थिंकिंग होती है कि रिच वो करे जो वो चाहता है, राइट, बट पुअर तो ये अफोर्ड नहीं कर सकता ये वाली हैबिट पीने की, क्योंकि डोमेस्टिक वॉयलेंस की है दिक्कत। ये वाली थिंकिंग भी हमें चेंज करनी होगी, क्योंकि after all public health crisis आ सकते हैं इससे। जैसे कि ड्रग कंजम्पशन मैंने आपको बताया था अभी पिछले एक दो महीने में कि पंजाब में और कश्मीर में ड्रग प्रॉब्लम कितनी बढ़ती चली जा रही है। अब अल्कोहल है तो ये मत समझिए कि सिर्फ अल्कोहल है, ड्रग कंजम्पशन भी तो हो सकता है, राइट। तो ये एक बिल्कुल सोशल एक मुद्दा है। In recent time W H O ने भी अपनी पॉलिसी चेंज करी है, सम अल्कोहल इज़ गुड। पहले डब-, पहले डब्ल्यू एच ओ क्या कहता था कि कुछ कुछ दारू पीना ठीक है, अब वो कहता है, अब डब्ल्यू एच ओ कहता है कि कोई, कोई भी दारू ठीक नहीं। ठीक है, प्रेशर मिला था उन्हें public health and activist group से। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का डी पी एस पी क्या कहता है, directive principle of state policy, यानी कि लिक्विड का कंजम्पशन नहीं होगा, टॉक्सिक चीज़ों का कंजम्पशन नहीं होगा except for medicinal purpose of intoxicating drinks and drugs which are injurious to health. Medical purpose के अलावा कहीं यूज़ नहीं होगा इंटॉक्सिकेटिंग चीज़ों का। Neither the politician not the bureaucracy, उन्होंने अपनी, अ, उन्होंने हेल्थ को कोर पे रखा ही नहीं है। या तो वो रेवेन्यू जनरेशन के बारे में सोचते हैं या फिर किसी रिलीजियस पर्पस के लिए, जैसे कि कुछ ड्राई डेज घोषित कर दिए गए कि इन दिनों दारू नहीं बिकेगी, नहीं बेची जाएगी, वो रिलीजियस पर्पस के लिए है। ठीक है, मॉरली हम कहते हैं पीना गलत है, रिलीजन के हिसाब से भी हम कहते हैं पीना गलत है, क्योंकि हिंदूज़ में क्या इसे तामसिक कहा जाता है। ठीक है, बट पब्लिक हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम नहीं सोच रहे हैं कि अगर ये बढ़ता चला गया, इसे हम सेलिब्रेट करते चले गए तो पब्लिक हेल्थ क्राइसिस का खतरा होगा। <clears throat> A public health approach to curb alcohol use follows the approach of tobacco control. उसकी लिमिट को कम कर दो, जैसे कि लाइसेंसिंग बढ़ा दो या फिर एज बार कर दो, टैक्सेस बढ़ा दो, मार्केटिंग और उसके मार्केटिंग के लिए, या, यानी कि वो है ना कुछ, अ, क्रिकेटर्स भी सेलिब्रेट करते हैं दारू के साथ और, और वो, अ, एडवर्टीज़मेंट आता है इसका, राइट। तो ये मार्केटिंग भी गलत चीज़ है, इसे भी प्रोहिबिट करना है और अवेयरनेस ये जनरेट करनी है कि alcohol consumption is not for, not good for your health.
ठीक है, ये वाला इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, आपके पास कुछ पॉइंट्स होने चाहिए वहाँ पे बोलने के लिए। पीएम लॉन्चेस 24,000 करोड़ स्कीम, ये वाला मैंने, अ, मैंने आपको तीन दिन से कवर करवाया है। ठीक है, ये पर्टिकुलरली वुलनरेबल ट्राइबल ग्रुप के लिए लॉन्च की गई। पीएम, अ, जनजाति आदिवासी जो दिवस था कल, कल था 15 नवंबर को, ठीक है, उस दिन janjatiya गौरव दिवस, बिरसा मुंडा की बर्थ एनिवर्सरी थी, उस दिन लॉन्च की गई। पीएम जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान भी लॉन्च किया गया, जो लास्ट माइल वेलफेयर स्कीम की डिलीवरी देंगे, प्रोटेक्ट करेंगे particularly vulnerable tribal groups. Particularly vulnerable जो ज़्यादा वुलनरेबल है ट्राइबल, ट्राइब वाली कैटेगरी में, ठीक है, क्योंकि ट्राइब्स में भी ना एक हायरार्की है, एक स्ट्रैटिफिकेशन है। अब उस जो हायरार्की है ना, उसमें जो अपर लेवल वाले होते हैं वो सारी स्कीम्स को गैदर कर लेते हैं, उसके बेनिफिट्स को ले लेते हैं, मिलता किसे नहीं है जो निचले स्तर पर होते हैं, उन्हें एक अलग कैटेगरी में बांटा गया, वो है particularly vulnerable tribal group scheme इन ट्राइब्स के लिए पर्टिकुलरली लाई गई है। Okay, at a gathering in Khunti, Modi also launched Viksit Bharat Sankalp Yatra, a nationwide program to reach out all villages and include those eligible for central schemes. ये याद रखना है अपने essay के लिए। विकसित भारत संकल्प यात्रा, ये GS paper 2 में पर्टिकुलरली वुलनरेबल, अ, जो वीकर सेक्शंस हैं, जो वीकर सेक्शंस के लिए स्कीम लाई गई है, उसमें भी आप ये मेंशन करेंगे कि रिसेंटली विकसित भारत संकल्प यात्रा भी लॉन्च किया गया था, ताकि जो सेंट्रल, जो सेंटर के द्वारा लाई गई स्कीम्स हैं उसकी अवेयरनेस जनरेशन हो और चीज़ें मिलें। तो मोदी सरकार यहाँ पे अपनी थोड़ी सी तारीफ़ करती है, बट आपके लिए ये वाले कीवर्ड्स Important हैं। <clears throat> मोदी सरकार ये, ये कह रही है कि कांग्रेस के टाइम पे कुछ नहीं था, हम आए तो हम, अ, सेवा की भावना लेके आए, राइट। बट क्या याद रखना है आपके लिए ये वाले कीवर्ड्स Important है। माँ बाप एटीट्यूड लिखना है आपको GS paper 4 के लिए। Elite attitude, elite bureaucratic attitude जो होता है वो नहीं होना चाहिए। रोल नहीं करना है हमें, रोल परफॉर्म करना है। ये चीज़ आपके GS paper 4 के लिए Important होगी। अब ये कह रहे हैं कि हमने सेवा की भावना, अब ये सेवा की भावना आपके essay के लिए एंड GS paper 4 के लिए Important हो सकता है, ठीक है। आप बोलेंगे कि ब्यूरोक्रेटिक एलाइट एटीट्यूड नहीं होना चाहिए, सेवा की भावना होना चाहिए, जो recently prime minister Narendra Modi ने कहा है, ऐसा लिख सकते हैं।
ठीक है, तो ऐसे करते हैं न्यूज़पेपर का एनालिसिस की आप एक चीज़ देखेंगे, उसमें आप पढ़ेंगे डीपली कि ये मेरे प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए कैसे Important होगा। मेंस में आप इसे कौन-कौन से जीएस पेपर्स में लिख सकते हैं, ऐसे में कैसे इसका कहाँ पे यूज़ किया जा सकेगा, ये चीज़ ध्यान देनी है। अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं तो न्यूज़पेपर पढ़ना बेकार है और बिना न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़े एग्ज़ाम नहीं होगा। ठीक है, तो आज के लिए लेक्चर में था बस इतना ही। मिलते हैं कल। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, वहाँ जाना है, लेना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली पीडीएफ्स के लिए। ये आपको आज के आज ही नोट कर लेना है ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हों जो एग्ज़ाम के दो दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सकें। इधर उधर पीडीएफ्स के पीछे नहीं भागना है। ठीक है, आप, आपको खुद के नोट्स पे रिलाई करना है। तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.